नमस्कार दोस्तों। दोस्तों हमने लास्ट वीडियो में पढ़ा था कि 234 एबीसी का ब्याज है वो हम कब निकालते हैं, किस रेट से निकालते हैं, किस टैक्स पे लेकर हम निकालते हैं। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। अब क्वेश्चंस करके क्या आपको जो थ्योरेटिकल पार्ट आपने पहले पढ़ा था वो और ज्यादा क्लियर हो जाएगा। देखो पहला क्वेश्चन है, ये कह रहा है ड्यूरिंग द फाइनेंशियल ईयर 2020-21, यानी इसमें मैंने ए वाई इक्कीस बाईस लिया जो आपका एग्जाम में आएगा अभी। एक कंपनी थी, उसने फॉलोइंग इंस्टॉलमेंट पे की, फर्स्ट इंस्टॉलमेंट पे की है चेक के थ्रू, सेकंड सोलह नौ को, देखो पहली पंद्रह छः को, फिर सोलह नौ को, फिर आपकी पंद्रह बारह को, फिर इक्कीस तीन को। The return was filed before due date. अब रिटर्न ड्यू डेट से पहले तो 234A का ब्याज नहीं लगेगा। असेसमेंट थ्री वन के अंडर कंप्लीट हुआ है। उसके बाद क्या है, रिटर्न इनकम एक्सेप्ट हुई है। अब इंटरेस्ट बताना आपको, देखो रिटर्न इनकम जब एक्सेप्ट होती है तो जब थ्री वन होता है तो वहां तक आपको सारा टैक्स कैलकुलेट करना है। यदि आपकी लाइबिलिटी है तो देखो रिटर्न इनकम यदि आपने सही भरी है, कोई लाइबिलिटी नहीं है तो ब्याज नहीं लगेगा, लेकिन यदि लाइबिलिटी आपने रिटर्न गलत भरी है तो थ्री वन होगी, उस पीरियड तक आपका ब्याज लगेगा। देखो 234A का इस क्वेश्चन में ब्याज है वो है जीरो, क्योंकि रिटर्न टाइम से पहले है। अब सबसे पहले तो हमें निकालना है टैक्स 234 बी और सी के लिए, क्योंकि ए का तो देखो ए का जब हम तब निकालेंगे जब हमें क्वेश्चन से क्लियर ना हो। जब क्वेश्चन से क्लियर है कि टाइमली रिटर्न फाइल है तो ब्याज नहीं लगेगा। अब 234 बी और सी का ब्याज निकालने के लिए अब देखो इसकी जो इनकम है कंपनी की वो देखो वो है दस लाख पचास हजार। और ये आपको है ना क्वेश्चन के, ये आपको क्या है, जब आप एग्जाम देने जाओगे तो उससे पहले आपको टैक्स रेट सभी के पढ़नी है, भाई इंडिविजुअल पे क्या रेट लगता है, कंपनी पे क्या रेट लगता है, उसके बाद लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन कितना है, शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन, क्योंकि इसके क्वेश्चन आपके एग्जाम में अक्सर आएंगे। आपको टैक्स खुद ही कैलकुलेट करना पड़ेगा। और जैसे कंपनी वगैरह का केस है वहां पे अलग अलग कंडीशन सेटिस्फाई करती है, भाई कहीं पच्चीस परसेंट है कहीं तीस परसेंट, तो आप एज्यूम कर लेना, कुछ भी ना अगर आपको ध्यान नहीं आ रहा है तो हम एज्यूम कर रहे हैं कि इस पे इतना टैक्स है, इनकम इतनी आ गई। अब जो कंपनी होती है उस पर डायरेक्ट थर्टी परसेंट टैक्स लगता है। अब दस लाख पचास हजार का तीस परसेंट यदि मैं निकालूंगा तो आपका आएगा ये तीन लाख पंद्रह हजार। अब चार परसेंट आपका सेस है, देखो तीन लाख पंद्रह हजार का चार परसेंट आ जाएगा बारह हजार छह सौ। अब इसको इसमें जोड़ूंगा तो ये आ जाएगा तीन लाख सत्ताईस हजार छह सौ। ये आ गया आपका टैक्स। अब इसमें से लेस कर दो टीडीएस, टीडीएस नहीं है तीन सत्ताईस छह सौ। देखो ये आपका क्या है, थ्री वन हुई है, एक साइड से प्रोसेसिंग हुई है, तो जो टीडीएस घटा के, यानी टीडीएस आपका था नहीं, घटा के जो आपका टैक्स बनेगा उसी को बोलते हैं हम असेस्ड टैक्स। अब हमें निकालना है टू थर्टी फोर बी और सी। देखो टू थर्टी फोर बी कब लगेगा, जब आपका जो एडवांस टैक्स है ना इस असेस्ड टैक्स के नब्बे परसेंट से कम है। अब तीन सत्ताईस छह सौ है, इसका नब्बे परसेंट।
ये आपका आ गया दो चौरानवे आठ सौ चालीस। और उसने पे कितना किया है एडवांस टैक्स पूरे साल में? देखो ये पच्चीस हजार है, चालीस हजार है, एक लाख, दो लाख और चालीस और पच्चीस, यानी दो लाख पैंसठ हजार। ये वाला टैक्स उसने पे किया है, नब्बे परसेंट से कम है तो उसको ब्याज लगेगा। अब पीरियड क्या होगा? वो होगा असेसमेंट ईयर की फर्स्ट डेट से, यानी एक चार इक्कीस से, और कब तक? जब तक आपका थ्री वन हुआ है, क्योंकि थ्री वन में रिटर्न इनकम एक्सेप्टेड हुई है। अब कई बार क्या होगा, थ्री थ्री होगा तो रिटर्न इनकम का हमें अलग निकालना पड़ेगा और थ्री थ्री का अलग। तो अब आपकी डेट है, देखो थ्री वन कंप्लीट हुआ इकतीस तीन बाईस को, यानी कितने महीने हो गए, बारह मंथ। अब एक मंथ का एक परसेंट है तो बारह परसेंट लगेगा। अब वो लगेगा कितने पे, यानी जितना एडवांस टैक्स कम पे किया है। देखो एसेस टैक्स है तीन सत्ताईस छह सौ का, एडवांस टैक्स दो पैंसठ का है, तो तीन सत्ताईस छह सौ में से दो पैंसठ घटा दो, ये आ गया बासठ हजार छह सौ। यानी जितना कम एडवांस टैक्स पे किया गया ना पूरे साल में, उसका बारह परसेंट आप निकाल दो, ये आ गया आपका पिचहत्तर बारह, यानी टू थर्टी फोर बी हो गया। अब हम निकालेंगे इसका 234C। देखो 234C हमेशा आपका क्या, जो रिटर्न इनकम होती है ना, उस पे जो टैक्स होता है उसमें सिर्फ टीडीएस को हम अलाउ करते हैं, उसमें से एडवांस टैक्स नहीं घटाते, क्योंकि एडवांस टैक्स का तो हम निकालेंगे शॉर्टफॉल। देखो पंद्रह जून, पंद्रह सितंबर, पंद्रह दिसंबर और पंद्रह मार्च। अब यहाँ तक उसको पंद्रह परसेंट भरना था, यहाँ पैंतालीस परसेंट, यहाँ पे पिचहत्तर परसेंट और यहाँ पे हंड्रेड परसेंट। लेकिन यदि यहाँ बारह परसेंट वो भर रहा है और यहाँ छत्तीस परसेंट भर रहा है तो भी आपका टैक्स नहीं लगेगा, यानी ब्याज नहीं लगेगा। अब देखो अब ये कितना है, सिर्फ टीडीएस घटाना, उसमें से आपको एडवांस टैक्स नहीं घटाना, यानी तीन सत्ताईस छह सौ है, इसका पंद्रह परसेंट यदि मैं बात करूं ये आएगा उनचास एक सौ चालीस, और बारह परसेंट की यदि बात करूं ये आएगा उनतालीस तीन सौ बारह। ऐसे ही इसका पैंतालीस परसेंट आ जाएगा आपका, ये आ जाएगा एक सैंतालीस चार सौ बीस, और इसका छत्तीस परसेंट आ जाएगा एक सत्रह नौ सौ छत्तीस, इसका पिचहत्तर परसेंट आ जाएगा, आप निकाल लेना दो पैंतालीस सात सौ। ये किसका है, ये इस टैक्स का निकल रहा है तीन सत्ताईस छह सौ का, पंद्रह परसेंट पचहत्तर परसेंट, और यहाँ ये खुद हो गया। अब ये देखो उसने भरा कितना है पंद्रह जून तक, यहाँ पे देखो पंद्रह छह तक उसने भरा है पच्चीस हजार।
यानी यहाँ तक भरा है उसने पच्चीस हजार। अब आगे देखो पंद्रह सितंबर तक, देखो इसने सेकंड इंस्टॉलमेंट है चालीस हजार की, वो सोलह नौ को भरी है, यानी पंद्रह नौ तक भरनी थी, तो पंद्रह नौ तक सिर्फ एक ही रहा है, टोटल पच्चीस हजार। अब जो सोलह नौ को भरी है वो आगे वाली जो ड्यू है उसमें काउंट होगी, यानी अब पंद्रह बारह को देखो, पंद्रह बारह को कितनी होगी टोटल, एक लाख ये, चालीस हजार ये, और आपका पच्चीस हजार हो, यानी एक लाख पैंसठ हजार। फिर पंद्रह मार्च तक देखो, अब आगे वाली भरी है उसने इक्कीस तीन को, यानी पंद्रह तीन या उससे पहले भर जानी चाहिए थी, लेकिन ये भी लेट हो गया तो इस, इसको काउंट नहीं करेंगे हम। तो यहाँ भी आपका यहाँ तक पंद्रह मार्च तक भी कितना था, एक लाख पैंसठ हजार। अब यहाँ पे देखो कितनी कमी हुई है, शॉर्टफॉल। देखो ये बारह और छत्तीस परसेंट अपन काउंट करते हैं सिर्फ ये फाइंड करने के लिए भाई वो क्राइटेरिया को फुलफिल कर रहा है नहीं कर रहा है। कई बार जल्दबाजी में हम इससे ये घटा देते हैं, लेकिन हमें घटाना एक्चुअल जो पंद्रह परसेंट है उससे ही है, यानी उनचास एक सौ चालीस में से पच्चीस हजार गए तो आपका बच गया चौबीस एक सौ चालीस। अब एक सैंतालीस चार सौ बीस में से पच्चीस गया, ये बच गया एक बाईस दो सौ चालीस। अब आपका दो पैंतालीस में से एक पैंसठ गई, ये आपका बच गया अस्सी हजार सात सौ। अब तीन सत्ताईस में से एक पैंसठ गई, ये बच गया एक लाख बासठ हजार छह सौ। अब रेट क्या रहेगा, मैंने बताया था, इसका तीन परसेंट, इसका तीन परसेंट, इसका तीन परसेंट और इसका एक परसेंट। अब दो सौ इकतालीस इसका एक परसेंट है, तीन परसेंट क्या हो जाएगा सात सौ चौबीस के आसपास। इसका तीन परसेंट हो जाएगा थ्री सिक्स सिक्स सेवन, इसका तीन परसेंट हो जाएगा टू फोर टू वन और इसका एक परसेंट हो जाएगा सोलह सौ छब्बीस। जब हम इन सभी को जोड़ेंगे ये आपका आएगा एट फोर थ्री एट, यानी ये आपका आंसर है थर्टी फोर बी का ब्याज। देखो क्वेश्चन बहुत ही ईजी है, सिर्फ कैल-, कैलकुलेशन करनी है और उसके लिए आपको कैलकुलेटर अलाउड होता है, बस आपको मेथड पता होना चाहिए। देखो पहला था, पहली टाइप थी ये, अब सेकंड टाइप देखो क्या है। सेकंड टाइप में क्या है आपका, पहले थ्री वन हुआ था, रिटर्न इनकम एक्सेप्टेड थी। अब क्या है, रिटर्न इनकम आपकी कुछ और है और जो असेस्ड इनकम है वो कुछ और है। यानी देखो और क्या करना है, इस क्वेश्चन में आपको दे रखा है कि उसने सेल्फ असेसमेंट टैक्स भरा है, इतना इतना भरा है, तो आपके लिए क्वेश्चन इजी कर दिया। अब इसको टफ कैसे बनाएगा एग्जामिनर, आपको ये दे देगा, ये, ये खुद जो इसने कैलकुलेशन यहाँ पे कर रखी है ना, दे रखी है ना, ये आपको खुद करनी पड़ेगी एग्जाम में, ऐसा भी क्वेश्चन है। तो देखो इसको कैसे डील करना है, इंडियन कंपनी है वो रिटर्न फाइल करती है आपकी बीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को, ड्यू डेट सितंबर थी, देखो सितंबर थी, दिसंबर में भरा तो 234A लगेगा। उसके बाद क्या हुआ आपका, अब रिटर्न भरी तो उसने जितनी भी कमी थी आपकी, एडवांस टैक्स कम पे किया था या टीडीएस आपका कम कटा था टोटल से, तो उसने एडवांस टैक्स भर दिया। अब एडवांस टैक्स उसने जो कुल कैलकुलेट किया वो दो तैंतीस की इनकम कैलकुलेट की है, इस पे उसका टैक्स बन रहा था साठ पाँच सौ अठासी, इसमें से बीस हजार एडवांस टैक्स था, अब आठ हजार ये था, बैलेंस बच गया बत्तीस पाँच सौ अठासी।
अब ये बत्तीस पाँच सौ अट्ठासी है, लेकिन उसने टोटल आपका ये है सैंतीस आठ सौ दस भरा है। क्यों? क्योंकि आपका जो ये इंटरेस्ट बन रहा था उसके अकॉर्डिंग इंटरेस्ट बन रहा था ए बी सी का। तो एक्चुअल में जब असेस हुआ होगा तो उससे ज्यादा इनकम पे असेस्ड हुआ है, यानी 234ABC का ब्याज फिर बनेगा आपका। देखो ये सैंतीस आठ सौ दस है, इसमें क्या इंक्लूड है? ए बी सी का ब्याज। तो यहाँ पे एक अच्छी खास बात है, वो आपको मैं बताऊंगा बाद में, कई बार हम एग्जाम में क्या गलती करते हैं। देखो असेस्ड इनकम है इसकी चार लाख पचास हजार। अब इसका यदि मैं टैक्स की बात करूं, देखो कंपनी है वही थर्टी परसेंट लगा दो, अब इसका आ गया एक लाख पैंतीस हजार, इसका चार परसेंट सेस लगा दो, अब इसका चार परसेंट सेस हो जाएगा चौवन सौ, और जब इसको जोड़ेंगे हम ये आ जाएगा एक चालीस चार सौ। अब इसमें से लेस कर दो टीडीएस यदि है तो, देखो टीडीएस आपका आठ हजार, ये आ जाएगा एक लाख बत्तीस हजार चार सौ। अब इसी को बोलेंगे हम असेस्ड टैक्स। अब देखो इसमें से एडवांस टैक्स और घटवा घटा दो। अब एडवांस टैक्स कितना पे किया उसने? देखो एडवांस टैक्स पे किया उसने बीस हजार, यानी आपका आ गया एक लाख बारह हजार चार सौ। अब देखो अब 234A का ब्याज आपको फाइंड करना है, ये होता है लेट रिटर्न के लिए। वो लगेगा किस पे? जो आपका असेस टैक्स है उसमें से आप, यानी जो आपका टैक्स कैलकुलेट हुआ है, टीडीएस घटा दो, एडवांस टैक्स घटा दो, सारे जो टैक्स आपने पे किए वो घटा दो, बच गया एक बारह चार सौ। अब एक बारह चार सौ का ब्याज निकालना है कितने मंथ के लिए? जितने मंथ उसने रिटर्न लेट फाइल किए। देखो ड्यू डेट कब थी? दिसंबर में, ड्यू डेट थी सितंबर, तो अक्टूबर नवंबर दिसंबर यानी तीन मंथ आपको लगे हैं। तो एक मंथ का एक परसेंट है, तीन मंथ का हो गया तीन परसेंट, तो एक बारह चार सौ का तीन परसेंट आ गया, ये आ गया तैतीस बहत्तर। लेकिन क्या ये आपका आंसर है? नहीं। क्यों? देखो ये बात कर रहा हूं मैं असेसमेंट की, लेकिन क्या था जब उसने 140 में सेल्फ असेसमेंट की अपना, तो एबीसी का उसके अकॉर्डिंग जो इंटरेस्ट बन रहा था वो उसने पे किया, तो इसमें से 975 घटा दो, ये आ जाएगा तेईस सतानवे, जो ऑलरेडी वो पे कर चुका है, तो उसको अब पे करना है तेईस सतानवे। यदि कोई टैक्स वो पहले पे कर चुका है उसी ब्याज की फॉर्म में जो आप बाद में कैलकुलेट कर रहे हो तो उसका डिडक्शन उसको मिल जाएगा, क्योंकि गवर्नमेंट को क्या है टैक्स से मतलब है, ये टैक्स वो ऑलरेडी गवर्नमेंट को दे चुका है। नेक्स्ट है 234B का। 234B का ब्याज जब लगेगा जब आपका जो टैक्स होता है ना असेस्ड टैक्स, उसके 90% से कम उसने एडवांस टैक्स पे किया हो तो, तो देखो इसमें क्या है कैलकुलेट करने की कोई जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि जब उसने रिटर्न भरा ना, खुद एक्सेप्ट किया मैं मेरी रिटर्न इनकम पे मैंने कम एडवांस भरा है, और जबकि यहाँ तो देखो उसकी इनकम बढ़ गई है तो उसको पे करना ही करना पड़ेगा। अब इसका पीरियड होगा आपका एक चार इक्कीस, क्योंकि हम इक्कीस बाईस की बात कर रहे हैं, इससे लेकर जब उसकी रेगुलर असेसमेंट हुई है वो ये पंद्रह मई को।
पंद्रह मई 2022। लेकिन इस क्वेश्चन में एक आपको यहाँ पे बीच में रुकना पड़ेगा, क्यों? क्योंकि जब अपने ऊपर पड़ा हो तो 140 ए में जो ब्याज भरता है उसका डिडक्शन उसको देना पड़ेगा, और 140 ए का ब्याज भरेगा वो रिटर्न के टाइम। देखो रिटर्न इसने फाइल किया 20 दिसंबर 21 को। अब देखो उसकी टोटल आपके अकॉर्डिंग टैक्स लाइबिलिटी बनती है एक लाख बत्तीस हजार चार सौ। अब ये चेक करना है एडवांस टैक्स उसने कितना कम पे किया है, यानी यहाँ से यहाँ यदि मैं मंथ की बात करूंगा, देखो यहाँ से यहाँ आपके 9 मंथ हो गए, अब दिसंबर इसमें काउंट हो गया तो जनवरी से मई यानी 5 मंथ यहाँ हो गए। अब 9% यहाँ लगेगा, 5% यहाँ लगेगा, लेकिन किस अमाउंट का लगेगा? देखो ये 9% लगेगा आपका एडवांस टैक्स से पहले, यानी जो असेस्ड टैक्स था उससे ये चेक करो एडवांस टैक्स कितना कम है, यानी एक बत्तीस चार सौ से, देखो एडवांस टैक्स उसने सिर्फ बीस हजार पे किया है, तो एक बत्तीस चार सौ से बीस हजार गया, आपका बचा एक बारह चार सौ, तो एक बारह चार सौ का नौ परसेंट ये आ गया दस हजार एक सौ सोलह। अब देखो जब उसने रिटर्न फाइल की है तो जो उसका टैक्स कम आपका पड़ रहा था वो उसने भर दिया और वो पे किया हुआ है बत्तीस पांच सौ अठासी। देखो ये स्टार मैंने इसलिए लगा था, कई बार क्या है एग्जामिनर हमें ये नहीं देता कि कितना एबीसी का इंटरेस्ट है, वो ये बोल देगा कि उसने अपना एबीसी का इंटरेस्ट भी भरा है। तो उस क्वेश्चन में अपने को क्या है, अपने को खुद कैलकुलेट करना पड़ेगा जो उसने रिटर्न इनकम भरी थी उस पर एबीसी का ब्याज कितना था और भी थ्री थ्री हुआ है उस पर एबीसी का कितना है। तो जितना उसने भरा है हम ये सोच के चलेंगे, मतलब एज्यूम करना है कि वो सारे टैक्स पे कर चुका है एडवांस, जब सेल्फ असेस्ड टैक्स पे किया है तो बाद में जो टोटल टैक्स कैलकुलेट होगा उसमें से जितना पेड है उतना घटाना पड़ेगा। देखो अब बत्तीस पाँच सौ अठासी उसने यहाँ पे पे कर दिया है तो घटा दो, ये आपका बच गया seven nine eight one two, और ये पांच महीने के लिए तो इसका पांच परसेंट लगेगा, ये आ गया थ्री नाइन नाइन वन। अब देखो दस हजार एक सौ सोलह ये था, थ्री नाइन नाइन वन ये था, और पे कर चुका है वो बत्तीस सौ पचास। तो देख, देखो ये पीरियड ये आपका कब तक का था, यहां से लेकर यहां तक का, तो दस एक सौ सोलह में से बत्तीस पचास घटा दो, ये आपका आ गया सिक्स एट सिक्स सिक्स, और इसमें जोड़ दो थ्री नाइन नाइन वन, आपका आ गया दस हजार आठ सौ सत्तावन, यानी ये आ गया। अब हमें कैलकुलेट करना 234C का। देखो पंद्रह छः, पंद्रह नौ, पंद्रह बारह और पंद्रह जीरो तीन। अब यहाँ पे पंद्रह परसेंट भरना था, यहाँ पे पैंतालीस परसेंट, यहाँ पे छिहत्तर परसेंट और यहाँ पे आपका हंड्रेड परसेंट। लेकिन यहाँ पे कई बार क्या बच्चे गलती करते हैं, 234C का निकालते टाइम आपका असेस्ड टैक्स ले लेते हैं, लेकिन यहाँ पे आपका आएगा जो रिटर्न इनकम पे टैक्स था।
और डिडक्शन आपको सिर्फ देना है टीडीएस का। देखो रिटर्न इनकम जो उसने भरी थी उसके अकॉर्डिंग उसका टैक्स था साठ पाँच सौ अठासी, तो साठ पाँच सौ अठासी में से टीडीएस घटा दो आठ हजार, ये आपका आ जाएगा बावन पाँच सौ अठासी। यानी 234C का ब्याज आपका किस पे लगेगा, जो रिटर्न इनकम आपने भरी है उस पे जो टैक्स कैलकुलेट किया है उस पे सिर्फ टीडीएस का बेनिफिट देना है, उससे एडवांस टैक्स नहीं घटाना क्योंकि एडवांस टैक्स तो हम चेक कर रहे हैं। अब देखो, और हाँ इस क्वेश्चन में देखो आपको ये गिवन नहीं है कि उसने एडवांस टैक्स कितना पे किया है, बस बता रखा बीस हजार। तो हम ये एज्यूम करते हैं कि उसने बीस हजार का पंद्रह पैंतालीस पिचहत्तर और ये पे किया होगा। अब बन कितना रहा है, देखो बावन पाँच सौ अठासी का यदि मैं पंद्रह परसेंट की बात करूं ये आपका आ जाएगा सेवन एट एट एट, पैंतालीस परसेंट आ जाएगा तेईस छह सौ चौंसठ, पिचहत्तर परसेंट यानी बावन पाँच सौ अठासी का परसेंटेज निकालना है, ये आएगा three nine four four one और ये आपका बावन पाँच सौ अठासी है, ये आ गया। अब उसने पे कितना किया है यानी पेड, देखो बीस हजार उसने टोटल पे किया है, तो हम ये अज्यूम कर रहे हैं इसका पंद्रह परसेंट यानी तीन हजार यहाँ पे किया है, आपका नौ हजार यहाँ पे किया है, पंद्रह हजार यहाँ पे किया है और बीस हजार टोटल यहाँ पे किया है, बीस हजार टोटल। देखो ये आगे वाला टैक्स है उसमें पीछे वाला भी इंक्लूड होता है। अप टू पंद्रह कितना पे किया है, अप टू पंद्रह नौ कितना पे किया, अप टू पंद्रह बारह कितना किया, टोटल होगा। अब देखो इसमें अगर चाहो तो बारह परसेंट भी निकाल लो क्योंकि डिफरेंस बहुत ज्यादा है, तो बारह और पंद्रह में ज्यादा डिफरेंस नहीं आएगा, यानी उसकी टैक्स लाइबिलिटी थी जैसा ऊपर भी मैंने बताया है वो खुद एक्सेप्ट कर रहे हैं, तो इसको घटा दो यानी डिफरेंस, या फिर बारह परसेंट निकाल के चेक कर लो कि इससे ज्यादा है या नहीं है। देखो इसका बारह परसेंट यदि मैं निकालूं बावन पाँच सौ अठासी का, ये आता है छह हजार तीन सौ दस, इसे कम पे किया है। और छत्तीस परसेंट की यदि मैं बात करूं इसको तीन से गुणा कर दो, ये आ गया अठारह नौ सौ तीस, तो यानी इसने कम पे किया, तो इसका डिफरेंस ले लो, यहाँ पे डिफरेंस आ जाएगा चार हजार आठ सौ अठासी, यहाँ पे आपका आ जाएगा चौदह हजार छह सौ चौंसठ, यहाँ पे आपका आएगा चौबीस हजार चार सौ इकतालीस और यहाँ पे आ जाएगा बत्तीस पाँच सौ अठासी। अब जो ये डिफरेंस उसने कम पे किया है पंद्रह पैंतालीस से, इस यहाँ पे तीन परसेंट, यहाँ तीन, यहाँ तीन और यहाँ एक परसेंट। अब देखो इसका तीन परसेंट निकालेंगे तो लगभग वन फोर्टी सेवन होगा, इसका तीन परसेंट होगा तो चार सौ चालीस, इसका तीन परसेंट लगभग सात सौ तैंतीस की आएगा, इसका एक परसेंट आ जाएगा तीन सौ छब्बीस। जब इनको जोड़ेंगे तो आपका आएगा वन सिक्स फोर सिक्स, यानी आपका ब्याज है 234C का। देखो मेथड बस आपको, लेकिन क्या करना है आपको, इसमें से हजार रुपए और घटा देना है क्योंकि हजार रुपए वो पहले पे कर चुका है, तो इसमें से हजार रुपए गए आपका बचेगा फोर सिक्स फोर।
ये थी आपकी दो टाइप। तीसरी टाइप आपकी क्या है वो देखो। अब तीसरी टाइप में क्या हो रहा है आपको, कंपनी है वो फॉलोइंग पेमेंट करती है एडवांस टैक्स की, लेकिन रिटर्न इनकम कंपनी थी वो 40 लाख थी अंडर द हेड बिजनेस और 5 लाख थी long term capital gain, property बेची थी और वो थी विद इफेक्ट फ्रॉम एक तीन इक्कीस। ये आपको ध्यान रखना भाई, नया बिजनेस स्टार्ट कर रहा हो उसको मान लो जुए वगैरह में जीता हो, लॉटरी लगी हो, वो साल के बीच में इनकम अर्न हुई है, तो उस केस में क्या करते हैं हम, जब 234 आप ब्याज निकालोगे तो इस सी का ब्याज निकालोगे, क्योंकि सी का ब्याज में ही आपका रिटर्न इनकम होता है, पंद्रह तक इतना पे करना था। तो जब ये आपकी अर्न हुई है ना, जब आपकी इनकम अर्न हुई है, उसके बाद जो इंस्टॉलमेंट ड्यू है उसमें इसको काउंट करना है। कैसे, वो देखो यहाँ पे देखो भाई, पीबीजीपी यानी एक हेड है आपका बिजनेस का, उसमें क्या है, ये कह रहा है चालीस लाख यानी बिजनेस इनकम है, तो इस पे टैक्स डायरेक्ट तीस परसेंट और चार परसेंट उसका सेस, तो ये बारह लाख आ गया और अड़तालीस हजार ये हो गया, यानी बारह लाख अड़तालीस हजार। अब जो कैपिटल गेन है यानी लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन, ये यदि प्रॉपर्टी है डायरेक्ट तो उस पर आपका बीस परसेंट टैक्स लगेगा। तो यानी देखो इनकम थी कितनी थी, एक लाख, अब एक लाख का बीस, सॉरी ये थी पांच लाख की प्रॉपर्टी, तो पांच लाख का बीस परसेंट ये एक लाख आ गया और इसका आप चार परसेंट और निकालोगे तो चार हजार आ गया, तो टोटल आपका आ गया एक लाख चार हजार। यदि टोटल इनकम की बात करें बारह अड़तालीस और एक चार, ये आपका आ गया टोटल, सॉरी टैक्स की बात करें ये आ गया तेरह लाख और बावन हजार। अब ये देखो टोटल टैक्स इतना है, लेस करो टीडीएस को। अब टीडीएस आपने लेस किया, इसमें टीडीएस कुछ गिवन नहीं है तो नील मानो, तो आपका जो असेस्ड टैक्स है वो आ गया तेरह लाख बावन हजार। अब इसमें से आपको क्या क्या मिलेगा डिडक्शन, देखो असेस्ड टैक्स तेरह लाख बावन हजार है। अब two thirty four A, two thirty four A में हम क्या बचाएंगे, लेस कर दो इसमें से एडवांस और देखो एडवांस टैक्स आपका कितना पे किया, बारह लाख पचास हजार, तो बच गया कितना, ये बच गया आपका एक लाख दो हजार। अब ये देखो 234A का ब्याज, अब 234A का ब्याज कब लगेगा, जब वो रिटर्न लेट फाइल करेगा। लेकिन इसमें देखो assume that the return was filed on तीस नौ इक्कीस, यानी जो आपका जो कंपनी रहती है जिनको ऑडिट करवानी रहती है तो उनकी जो लास्ट डेट है, आप क्या करो 139 सेक्शन खोलना, उसमें आपको पता लग जाएगा कि कब किसको रिटर्न फाइल करनी है। तो इसकी जो लास्ट डेट होती है वो तीस नौ इक्कीस ही होती है, यानी इसने टाइमली फाइल किया है तो इसको टैक्स नहीं लगेगा, तो यानी 234A नील हो जाएगा। अब 234B देखो एडवांस टैक्स घटाने से पहले जो टैक्स आपका है, यानी ये आपका है तेरह लाख बावन हजार, इसका नब्बे परसेंट आप निकालो एक बार, ये होता है आपका बारह लाख सोलह हजार आठ सौ, लेकिन उसने पे किया है बारह लाख पचास हजार, यानी देखो उसका नाइन्टी परसेंट था बारह लाख सोलह हजार, उसने पे कर दिया टोटल एडवांस टैक्स बारह लाख पचास हजार का। यहाँ हम टोटल काउंट करेंगे, अब नाइन्टी परसेंट से ज्यादा है तो टू थर्टी फोर का ब्याज भी आपका नहीं लगेगा। अब आपको निकालना है 234C का ब्याज। 234C का ब्याज मैंने बताया था किस इनकम पे निकलेगा, आपका जो रिटर्न इनकम है। लेकिन यहाँ पे आपको एक बात ध्यान देनी है कि कैपिटल गेन आपको एक तीन इक्कीस को हुआ था, तो इसके बाद जो आपकी ड्यू है ना, यानी पंद्रह तीन इक्कीस, उसमें इसको आपको काउंट करना है। पंद्रह जून, पंद्रह सितंबर, पंद्रह दिसंबर और पंद्रह तीन। अब यहाँ पंद्रह परसेंट पे करना चाहिए, यहाँ पैंतालीस परसेंट, यहाँ पिचहत्तर परसेंट और यहाँ हंड्रेड परसेंट। अब ये पंद्रह परसेंट किसका है, देखो आपको कैपिटल गेन हुई है बाद में, यानी कैपिटल गेन आपको एक तीन को हुई है, उससे पहले आपका जो टैक्स था वो बारह अड़तालीस ही था, आपके अकॉर्डिंग मुझे बारह अड़तालीस ही पे करना था, तो बारह अड़तालीस का आप निकालो पंद्रह परसेंट, ये आपका आया है एक लाख सतासी हजार दो सौ। उसके बाद इसका पैंतालीस परसेंट यदि हम निकालेंगे तो कितना आता है, इसको तीन से गुणा कर दो, ये आएगा पांच लाख इकसठ हजार छह सौ। इसका पिचहत्तर परसेंट आपका आएगा नौ लाख छत्तीस हजार। ये किसका निकाल रहे हैं हम, ये निकाल रहे हैं हम तेरह लाख बावन हजार का, यहाँ भी तेरह लाख बावन हजार का पैंतालीस, यहाँ भी तेरह लाख बावन हजार का। लेकिन आपका क्या है, जब लास्ट आपको इंस्टॉलमेंट पे करनी होगी उससे पहले आपका कैपिटल गेन हो गया, तो इसमें इंक्लूड करना है। यहाँ पे हंड्रेड परसेंट हम निकालेंगे तेरह लाख बावन हजार का, क्योंकि जो अब एज ऑन डेट आपका जो पंद्रह मार्च है तब तक कितना टैक्स आपका बन रहा है आपको पता लग गया, कैपिटल गेन मेरा हो चुका है। अब देखो, अब ये पंद्रह परसेंट पैंतालीस है, उसने पे कितना किया है, पेड, देखो उसने पंद्रह नौ को सीधा पे किया है, यानी यहाँ पे कुछ पे नहीं किया है। अब पंद्रह नौ को कितना पे किया उसने, वो है तीन लाख। अब यहाँ पे इसका छत्तीस परसेंट आप देखो, पैंतालीस परसेंट पांच लाख इकसठ हजार है। अब इसका आप एक बार छत्तीस परसेंट और निकाल के देख लो, तेरह लाख बावन हजार का छत्तीस परसेंट, ये आपका आता है चार छियासी, लेकिन उसने पे किया है तीन लाख, यानी कम पे किया है तो आपका लगेगा। अब देखो पंद्रह बारह तक आप उसने सात लाख और पे कर दिया, यानी दस लाख। अब देखो फिर पंद्रह तीन को फिर ढाई लाख, यानी बारह लाख पचास हजार टोटल यहाँ तक पे कर दिया। अब यहाँ पे देखो कितनी कमी है, यानी इनका डिफरेंस कितना है, यहाँ पे तो एक सतासी दो सौ ही आ जाएगा। अब ये पांच इकसठ छह सौ, इसमें से घटा दो, ये आ जाएगा दो इकसठ छह सौ।
ये दस लाख है। अब नौ लाख छत्तीस हजार और दस लाख, यानी पे करना था नौ छत्तीस, पे पेड है दस छत्तीस, तो यहाँ पे आपका ब्याज नहीं लगेगा, यानी इस पीरियड में आपका क्या है, उसने पे कर दिया है तो कोई टैक्स नहीं लगेगा। अब तेरह बावन था, बारह पचास पे कर दिया, तो यानी एक लाख दो हजार आपका बच गया। अब यहाँ पे आओ, अब जो डिफरेंस है यहाँ पे थ्री परसेंट, यहाँ थ्री परसेंट, यहाँ कुछ नहीं लगेगा और यहाँ वन परसेंट, एक सतासी दो सौ का तीन परसेंट आप निकालोगे, ये आपका आएगा पाँच सौ इकसठ। दो इकसठ छह सौ का तीन परसेंट, ये आपका आएगा सेवन एट फोर एट, यहाँ पे कुछ है नहीं और इसका आ जाएगा वन जीरो टू जीरो। तो इनको जोड़ेंगे plus one zero two zero plus five six one, ये आपका आएगा नाइन फोर टू नाइन। ये आपका है 234C का ब्याज, ये वाला आपका आंसर है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, अगर एग्जामिनर सबसे टफ क्वेश्चन बनाएगा तो ये वाला क्वेश्चन देगा। इसमें क्या है, during the financial mister Ravishankar है, उसने देखो इंडिविजुअल का केस हो गया, ये रेट जो इंडिविजुअल के वही लगेंगे, ये टैक्स पे करता है। अब रिटर्न इनकम फाइल करता है, देखो ऊपर एक क्वेश्चन किया था उसमें आपको दे रखा था रिटर्न इनकम सेल्फ असेसमेंट में इतना टैक्स पे कर दिया उसने, इतना ब्याज पे कर दिया, यहाँ कुछ नहीं गिवन है। अब असेसमेंट कंप्लीट हुई है, असेसिंग ऑफिसर ने एडिशन किया है, वो अट्ठाईस फेब को हुई है, अब उसका टीडीएस इतना था। अब रिटर्न इनकम उसने इकतीस अगस्त को फाइल की है और डेट थी आपकी इकतीस जुलाई की, यानी ये भी लेट है, तो एबीसी का ब्याज आपको निकालना है। देखो ये क्वेश्चन में आपका क्या होगा, आपको एओ भी बनना है, असेसिंग ऑफिसर भी, और जो एसएससी है वो भी बनना है, यानी जो रिटर्न है उसके अकॉर्डिंग भी चलना है और जो असेसमेंट है उसके अकॉर्डिंग भी चलना है। देखो जो रिटर्न है ना उसमें उसकी इनकम थी वो थी दस इक्कीस एक सौ चौवन। अब यहाँ पे आपकी जो इनकम हुई है वो ही है, इसमें यदि मैं सड़सठ छह सौ छिहत्तर और जोड़ दूं ये आपका आ जाएगा दस अठासी आठ सौ तीस। अब इस पे हमें टैक्स लगाना है। इंडिविजुअल का रेट आपको पता है कि आपका दस लाख तक कितना होता है, एक लाख बारह हजार पाँच सौ, दस लाख तक एक बार बारह हजार पाँच सौ, क्योंकि ढाई लाख से आपका पांच लाख तक पांच परसेंट, फिर आपका पांच से दस तक बीस परसेंट है और बाद में तीस परसेंट है। तो देखो इसमें एक लाख बारह हजार पाँच सौ हो गया, अब बच गया इक्कीस एक सौ चौवन, उसका तीस परसेंट निकालो जो आपका आएगा सिक्स थ्री फोर सिक्स। आप कैलकुलेटर से सब कैलकुलेट कर लेना वहां पे। अब इसको जोड़ेंगे तो ये आएगा एक लाख अठारह हजार आठ सौ चालीस। यहाँ पे एक लाख बारह हजार पाँच सौ था, अब अठासी आठ सौ तीस है, इसका निकालना आपको तीस परसेंट, यानी अठासी आठ सौ तीस का तो एक लाख बारह हजार पाँच सौ आ गया। अब ये निकाल दो, क्या आएगा छब्बीस छः सौ उनचास। इसको जोड़ेंगे तो आपका ये आ जाएगा एक उनतालीस एक सौ उनचास। अब ये तो टैक्स है, इस पे फोर परसेंट सेस भी आपको कैलकुलेट करना है। तो इसमें जब सेस जोड़ोगे तो सेस आएगा फोर परसेंट, यानी इसका फोर परसेंट होता है वो, ये आ जाएगा फोर सेवन फाइव फोर, और इसका फोर परसेंट आप जोड़ोगे ये आपका आ जाएगा फाइव फाइव सिक्स सिक्स। तो जब इसको टोटल किया ये आ जाएगा एक तेईस छः सौ, और इसको टोटल करोगे ये आ जाएगा एक चौवालीस सात सौ पंद्रह, यानी ये आपका टैक्स आ गया। अब इसमें से लेस करना है आपको टीडीएस, देखो टीडीएस दे रखा चौबीस छः सौ का। अब टीडीएस लेस करके ये आपका बच गया निन्यानवे हजार, और यहाँ पे आपका बच जाएगा एक लाख बीस हजार एक सौ पंद्रह। अब देखो ये आपका जो उसने टैक्स उसके अकॉर्डिंग क्या था भाई, टीडीएस यहाँ पे घटा दिया उसने, यहाँ पे ये होता है असेस्ड टैक्स। और देखो अब हमें ये फाइंड करना है कि उसकी टैक्स लाइबिलिटी कितनी थी, तो इसमें से लेस और कर दो क्या एडवांस टैक्स। देखो उसने एडवांस टैक्स कितना भरा है, ये भरा है आपका बीस और ये चौवालीस और आपका अठारह, यानी बासठ हजार। जब वो रिटर्न भरेगा उसके अकॉर्डिंग कितना ब्याज उसको भरना है, सैंतीस हजार। अब इसमें से और लेस एडवांस टैक्स घटाओ ना घटाओ वो हम बाद में घटा लेंगे। देखो अब क्या हुआ है, हमें निकालना है 234A का ब्याज। तो एडवांस टैक्स घटाई लो, क्योंकि जब ए का ब्याज निकालते हैं तो हम घटाते हैं एडवांस टैक्स। इसमें से बासठ हजार घटा दो, ये आपका आ जाएगा अठावन एक सौ। अब देखो हमें निकालना है 234A का ब्याज। उसको रिटर्न भरनी कब थी, भरनी थी उसकी इकतीस जुलाई को, क्योंकि इंडिविजुअल के केस में आपकी इकतीस जुलाई लास्ट रहती है, भरी अगस्त में, यानी एक मंथ लेट है, तो एक परसेंट ब्याज लगेगा किसका, इसका, जो आपका जो क्या है सारे टैक्स घटा दो असेस्ड में थे, तो अठावन एक सौ पंद्रह का एक परसेंट यानी आ गया फाइव एटी। अब आपको निकालना है 234B का ब्याज। देखो 234B का ब्याज निकालना है, आपको ये चेक करना है कि जो ये एक बीस एक सौ पंद्रह था इसके नब्बे परसेंट से कम ब्याज पे किया गया, यह एक लाख आठ हजार एक सौ तीन, लेकिन उसने पे कितना किया बासठ हजार, यानी नब्बे परसेंट से कम है, तो टू थर्टी फोर बी का ब्याज लगेगा। अब देखो ये ब्याज कब से कब तक लगेगा, एक चार इक्कीस से आपकी असेसमेंट कब हुई है, वो ये असेसमेंट अट्ठाईस फेब को 2022 को, लेकिन बीच में क्या है उसने रिटर्न फाइल की है, तो 140 ए में कुछ आपका भरा है, हमें यह एज्यूम करना है कि 140 ए में जो भी उसकी टैक्स लाइबिलिटी थी, यानी उसने एडवांस टैक्स जितना था वो सब पे कर दिया है, तो यहाँ पे वो रिटर्न भरी इकतीस अगस्त को, उसने कितना पे कर दिया? सैंतीस हजार। तो इसका बेनिफिट हमें देना पड़ेगा। देखो आपका क्या था, एक बीस एक सौ पंद्रह पे करना था, लेकिन एडवांस टैक्स उसने बासठ हजार ही भरा, यानी कितना कम भरा है, वो भरा है अट्ठावन एक सौ पंद्रह। तो देखो मंथ कैलकुलेट कर लो, एक चार इक्कीस से इकतीस अगस्त तक, यानी मंथ और पार्ट ऑफ मंथ ले, आपको लेना है। तो आपका देखो कितना आ गया, अब अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त, यानी फाइव मंथ आ गए। और अगस्त चला गया, सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी, यहाँ सिक्स मंथ आ गए। अब यहाँ पे देखो भाई टैक्स कितना कमी है, आप कहेंगे अट्ठावन एक सौ पंद्रह की कमी। अब इसका पांच परसेंट कैलकुलेट करो, ये आपका आ गया उनतीस सौ छह। अब क्या हुआ, जब उसने सेल्फ असेसमेंट टैक्स किया, मतलब अपना सेल्फ असेस्ड उसने इनकम निकाली, तो सैंतीस हजार हम अज्यूम करते हैं उसने भर दिया है। देखो अट्ठावन एक सौ पंद्रह की कमी थी, सैंतीस हजार भर दिया, तो आपका बच गया इक्कीस एक सौ पंद्रह, यानी अट्ठावन हजार में से सैंतीस हजार गए, आपका बच गया इक्कीस एक सौ पंद्रह। अब ये इक्कीस एक सौ पंद्रह है, इस पे आपका ब्याज लगेगा सिक्स परसेंट, क्योंकि जितना सेल्फ असेसमेंट टैक्स के बाद ब्याज बचा है उस पे ही आपका ब्याज लगेगा। तो इक्कीस एक सौ पंद्रह का छह परसेंट, ये आपका आ गया इक्कीस एक सौ पंद्रह का, ये आया है बारह सौ सड़सठ। तो जो टोटल उसको ब्याज पे करना था उनतीस सौ छह ये था, बारह सौ सड़सठ ये था, तो आ गया चार हजार एक सौ तिहत्तर। तो ये आपका टू थर्टी फोर बी का ब्याज। अब टू थर्टी फोर सी का ये बहुत ईजी है, ये आपको ध्यान रखना है, जो रिटर्न इनकम उसने फाइल की है उस पे कितना टैक्स था। रिटर्न इनकम पे, रिटर्न इनकम ये फाइल किया उसने, उसके अकॉर्डिंग ये भी हमने कैलकुलेट किया है। अब उसको क्या क्या बेनिफिट देना है जब टू थर्टी फोर सी का ब्याज निकाला, सिर्फ टीडीएस का, यानी उसका जो टैक्स बन रहा था एक तेईस छह सौ, उसमें से टीडीएस घटा दो, बच गया निन्यानवे हजार। तो यानी इस नाइन्टी नाइन थाउजेंड पे आपको चेक करना है, तो आपकी इसके लिए इनकम हो जाएगी, सॉरी टैक्स हो जाएगा इसके लिए नाइन्टी नाइन थाउजेंड, क्योंकि एडवांस टैक्स हमें घटाना नहीं है, क्योंकि एडवांस टैक्स तो हम चेक कर रहे हैं कि उसने भरा या नहीं भरा है। देखो पंद्रह परसेंट, पैंतालीस परसेंट, पिचहत्तर परसेंट और हंड्रेड परसेंट। ये पंद्रह छः है, ये पंद्रह नौ तक है, ये पंद्रह बारह तक है और ये पंद्रह। अब देखो निन्यानवे हजार का पंद्रह परसेंट, ये आपका आ गया एक अड़तालीस पचास, यानी चौदह आठ सौ पचास। अब इसका पैंतालीस परसेंट, इसको तीन से गुणा कर दो, ये आ जाएगा चौवालीस पाँच सौ पचास, इसका पिचहत्तर परसेंट आ जाएगा चौहत्तर दो सौ पचास और इसका हंड्रेड परसेंट निन्यानवे हजार है ही। अब उसने पे कितना किया है वो देखो, यहाँ पे उसने पे किया है पंद्रह सितंबर को, यानी पंद्रह जून को कुछ पे नहीं किया था, तो यहाँ पे डैश। अब पंद्रह सितंबर तक कितना पे किया है, ये किया उसने छः बारह बीस और चौबीस, यानी यहाँ छः हजार पे किया है। अब नेक्स्ट क्या है, अब उसने पे किया है बीस दिसंबर को, देखो उसको पे करना था पंद्रह दिसंबर तक, यानी पे किया है बीस दिसंबर को, तो बीस दिसंबर तक कितना टैक्स रहा है, सॉरी कितना उसने पे किया टोटल छह हजार ही किया है। अब देखो पंद्रह दिसंबर के बाद सब कुछ है वो मार्च में इंक्लूड होगा, यानी पंद्रह मार्च तक अभी कितना पे किया है, देखो बीस ये है, छह ये है, बारह ये है, तो आपका ये हो गया बत्तीस और छह अड़तीस, यानी अड़तीस हजार यहाँ पे किया। इसमें खास बात ध्यान रखनी है आपको, जैसे डेट के बाद जो आता है, यानी मार्च पंद्रह के बाद जो भी पे करेगा उसको हम इसमें नहीं लेंगे 234C में। यहाँ पे डिफरेंस आ गया आपका चौदह आठ सौ पचास का। अब देखो यहाँ पे आप छत्तीस परसेंट निकाल के देखना, क्योंकि छह हजार और आपका चौवालीस हजार है, तो पैंतालीस परसेंट ये है, एक परसेंट एक हो गया, तो अड़तीस परसेंट लगभग पैंतीस छत्तीस हजार के आसपास आएगा, तो कमी है। तो चौवालीस पाँच सौ पचास में से छह घटा दो, ये आ जाएगा अड़तीस पाँच सौ पचास। अब चौहत्तर में से छह गया, ये अड़सठ बच गया, अड़तीस दो सौ पचास, निन्यानवे में से अड़तीस घटा दो, ये आ गया इकसठ हजार। अब इस पे तीन परसेंट, इसका तीन परसेंट, इसका तीन परसेंट और इसका एक परसेंट। देखो चौदह आठ सौ पचास का तीन परसेंट निकालेंगे, ये आएगा फोर फोर सिक्स, अड़तीस पाँच सौ पचास का तीन परसेंट आएगा ग्यारह सौ सत्तावन, इसका तीन परसेंट आएगा दो हजार अड़तालीस और इसका एक परसेंट छह सौ दस। जब इन सबको जोड़ेंगे ये आएगा फोर टू सिक्स वन, यानी ये आपका है 234C का ब्याज, फोर वन सेवन थ्री और फोर टू सिक्स वन। देखो पाँच सौ इक्यासी आया था और ये आपका आंसर। देखो ये तीन क्वेश्चन आप, ये चार क्वेश्चन आपके हो गए हैं, यानी जो भी टाइप आपकी आज तक पूछी गई थी वो मैंने सब कवर करवा दिया। इसके अलावा आप प्रैक्टिस कीजिएगा, आपके पास जो बुक है, अब बुक है, पीडीएफ है, जो भी है, अगर कोई भी आपको अभी इस टॉपिक में डाउट है तो आप मुझे इंस्टाग्राम या फिर आप टेलीग्राम पे कहीं भी कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ।